परस्नावली 10.1 हम लोग करने जा रहे हैं इसका पहला question देखिए निमलखित सदिसों के परिमार का परिकलन कीजिए तो ये जो तीन सदिस A, B और C दिये हुए हैं हमको इसका परिमार निकालना है तो हम जानते हैं कि अगर हमारा जो concept इसमें क्या लगेगा कि अगर R बराबर X इन्टो आई कैप प्लस Y इन्टो जे कैप प्लस Z इन्टो के कैप एक सदिस है तो तो इसका परिमार इसको लोग सदिस R का मौट से परदर्शित करते हैं और ये क्या होता है आई के गुडान का स्कॉयर प्लस J के गुडान का स्कॉयर प्लस K के गुडान का स्कॉयर अंडर रूट X स्कॉयर प्लस Y स्कॉयर प्लस Z स्कॉयर ये पॉइंट हमारा क्या होगा ठ्योरी के रूप में यूज होगा तो अब जो सदिस दिये हैं, इनका परिमार हम लोग निकालते हैं, ए बराबर हमारा है I प्लस J प्लस K, तो हमारा जो यहां से I का जो परिमार होगा, स्वरी, वेक्टर A का जो परिमार होगा, वो I के गुरांग का स्क्वाइर, प्लस J के गुरांग का स्क्वाइर, प्लस K के स्क्वाइर हो गया अंडरूर्ट 3 वेक्टर भी हमारा क्या दिया हुए 2i-7j 2i-7j-3k तो यहां से जो हमारा b का जो परिमार होगा i के गुडांग का स्क्वाइर प्लस j के गुडांग का स्क्वाइर प्लस k के गुडांग का स्क्वाइर तो b का जो परिमार हमारा हो गया अंडरूर्ट 4 प्लस 14 प्लस 9 49 प्लस 58 अंडरूर्ट 62 हो गया यह हमारा जो हमारा c सदिस दिया होगा है 1 अपान रूट 3 i प्लस 1 अपान रूट 3 j-1 अपान रूट 3 k तो c का परिमार हमारा हो गया अंडरूर्ट i के गुडांग का स्क्वाइर i का गुडांग का हमारा क्या है 1 अपान रूट 3 तो इसका स्क्वाइर प्लस j का गुडांग को भी 1 अपान रूट 3 इसका स्क्वाइर Q x kya गुड़ा नमाइनस 1 by root 3 स्क्राइब 1 by root 3 का स्क्राइब 1 by 3 होता है 1 by 3 plus 1 by 3 और ये minus का whole स्क्राइब plus हो जाएगा 1 by 3 plus 1 by 3 3 by 3 पहला question हम लोगों का हो गया कि कोई भी सदिस आपका दिया हो और उसका परिमार निकालना हो तो सिदा सिदा आपके आखरें under root i के गुणाँ का स्क्वाइर प्लस j के गुणाँ का स्क्वाइर प्लस k के गुणाँ का स्क्वाइर यह हम लोगों का जो theory उज़ होगा वो हम लोग ऐसे लिख लिया करेंगे पहला question second question हम लोग परते हैं समान परिमार वाले दो बिभिन सदिस लिखिए दूसरा question हमारा क्या कह रहा है कि दो सदिस आपको लेखने हैं जिनका परिमार समान हो समान परिमार वाले दो बिभिन सदिस लिखिए कि दो अलग-अलग सदिस हों लेकिन दोनों का परिमार क्या होना चाहिए समान होना चाहिए तो इसके लिए हम लोग देखे क्या करते हैं आप कोई भी ले लिजी जैसे ले लिया हम लोगों ने एक सदिस ले लिया A A बराबर A1 I कैप प्लस A2 J कैप प्लस A3 K कैप और हम लोगों ने एक सदिस ले लिया B इक्वल टू B1 I कैप प्लस B2 J कैप प्लस B3 K कैप अब यहां से हमारे A और B सदिस अलग हैं और A का हमारा परिमार क्या लिखे रहे हैं लोग अंडरूट A1 स्कॉयर प्लस A2 स्कॉयर प्लस A3 स्कॉयर B का परिमार हमारा क्या होगा अंडरूट B1 square plus b2 square plus b3 square तो सदिस a की दिशा में हम लोग एकांक बेक्टर लिख लेंगे सदिस a की दिशा में यह हमारा क्या होगा सदिस a अपां सदिस a का परिमार तो यह हमारा क्या होगा सदिस a की दिशा में एकांक बेक्टर होगा एक वेक्टर ऐसा हमको मिल जाएगा जिसका परिमार क्या होगा 1 होगा तो यह हमारा हो जाएगा a1 i plus a2 j plus a3 k upon under root a1 square plus a2 square plus a3 square इससे हमारा क्या हो गया कि अब हमको इस वेक्टर का magnitude के बारे हम नहीं सोचना परिमार हमारा इसका क्या है 1 है definitely और ऐसे हम लोग बी कैप अगर हम लोग लिखने तो यह हमारा क्या होगा वेक्टर बी अपान बी का परिमार यानि बी कैप हमारा हो जाएगा b1 i कैप प्लस b2 j कैप प्लस b3 k कैप अपान under root b1 square plus b2 square plus b3 square आप a कैप और b कैप हमारा मिल गया कि जिसका परिमार क्या है 1 है तो समान परिमार यानि यह a कैप b कैप भी हमारे होगे अगर हम लोग किसी समान संख्या से गुड़ा कर दें तो एक बेक्टर हमारा क्या हो गया a कैप और b कैप समान परिमार और यह सिस्थित में यहाँ परिमार कितना है वन है समान परिमार वाले दो बिभिन सदिस्थ ठीक है अब इसको अगर किसी संख्या से जैसे शिक्स इंटू ए कैप कर दें और और 6 इंटू बी कैप तो यह भी क्या होंगे समान परिमार वाले होंगे क्योंकि a का परिमार a कैप का परिमार वन है तो 6 इंटू ए कैप का परिमार छे हो जाएगा और 6 इंटू बी कैप का परिमार भी 6 हो जाएगा तो 6 a कैप 6 b कैप समान परिमार वाले दो अलग इसका मतलब क्या हुआ इसको कठिन बनाने का हमारा मतलब नहीं इसका मतलब यह हुआ कि आप कोई भी दो वेक्टर A और भी ऐसे रैंडम्ली लिख लो ठीक है जैसे A equal to आपने लिख लिए 2I plus चलिए इसको थोड़ा और समझा लिखते हैं कि आप कोई भी दो वेक्टर लिख लो आप A equal to जैसे लिख लिए किसे ने 2I plus 3J minus 4K B equal to I plus J minus K अब उनको दोनों का परिमार समान बनाना है तो हम लोग क्या करेंगे पहले unit बना देंगे तो unit बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे modulus से divide करते हैं तो इसका 2 का square plus 3 का square plus minus 4 का square तो A का परिमार हमारा क्या हो गया 4, 9, 4, 13, 16, 31 B का परिमार क्या हो गया हमारा under root 1 का square plus 1 का square plus minus 1 का square तो यह हो गया root 3 अब हमारा अगर एक cap vector लिखें यानि 2I 4 के अपान root 39 अब इस vector के बारे हमारा definite हो गया इसका परिमार क्या होगा 1 होगा इसी साथ से अगर हम लोग B कैप भी लिखें I plus J minus K by root 3 तो इसका भी परिमार क्या होगा 1 होगा अब आप इसमें किसी भी संख्या से multiply करते चले जाएं समान संख्या से तो सारे vector अलग-अलग होगे लेकिन परिमार क्या होगा सेम होगा जैसे इसमें हम लोग वाले 4 से multiply करता है यानि 4 by 29 into 2i plus 3j minus 4k इसमें भी 4 से ही multiply करना पड़ेगा 4 by root 3i plus j minus k समान परिमार वाले 2 विभिन सदिस तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं सैकोडो सदिस ऐसे लिख सकते हैं जिनका परिमार समान होगा और अलग अलग होंगे आप कोई भी vector a ले लेंगे कोई भी vector b उसकी मदश से आप a cap vector निकाल लेंगे और a cap vector हमारा क्या होता? vector a upon modulus of vector a अब a cap vector और b cap vector निकालने के बाद हमको ये पता है कि a cap का परिमार 1 होगा b cap का परिमार 2 होगा अब इसके परिमार में किसी भी संख्या समान संख्या से गुड़ा करते जाएं यह नहीं हमारे बताने का मतलब है कि आप बहुत सारे सध्यिस निकाल सकते हैं इसलिए हमने a1, b1 करके बताया तीसरा सवाल है हमारा कि समान दिसा वाले दो बिविन ने सदिस लिखिए यह तीसरा क्वेस्चन हमारा है दिसा क्या होनी चाहिए? समान होनी चाहिए समान दिसा वाले अच्छा हम लोग जानते हैं कि जो सदिस A होता है और लेम्डा इंटू A सदिस या तो इसके दिशा में होता है या इसकी दिशा में विप्रीथ होता है लेम्डा इंटू A ठीक है? अगर लेम्डा विप्रीथ दिशा में कब होता है? जब लेम्डा रिडात्मक होता है जब लेम्डा रिडात्मक होता है तो lambda into a vector की दिशा a के बिप्रीत हो जाती है और उसी दिशा में कब रहता है जब lambda धनात्मक होता है तो समान दिशा वाले दो बिभिन सदिस लिखिए तो आप कोई भी एक सदिस ले ले माना a, a बराबर हम लोग ऐसे भी कोई, कोई में सदिस 4i plus 2j minus 3k इसकी जो भी दिशा होगी ठीक है इसकी समान अगर इसको किसी भी धनात्मक संख्या से गुरा किया जाएगा तो उसकी भी दिशा क्या होगी उसी सदिस a की दिशा में होगी तो इसमें हम लोग लिखें कि सदिस a में सदिस a में किसी भी किसी भी धनात्मत अधिस से गुड़ा करने पर प्राफ सदिस की दिशा सदिस एक की दिशा में होगी तो इससे आप समान दो नहीं सैकलो लिख सकते हैं कैसे ए आपने बेक्टर लिख लिए अब हम जानते हैं किसी धनात्मक संख्या से एमें गुड़ा करेंगे तो जो सदिस मिलेगा उसका दिशा वही होगा जो एका होगा तो मान लिते हैं इसमें दो से मल्टिप्लाई करते हैं यानि 2 इंटू A तो 2 इंटू A वेक्टर मारा क्या हो जाएगा 2 इंटू 4I प्लस 2J माइनस 3K तो 2 यहां से चला गया तो 8I अंदर गया प्लस 4J माइनस 6K तो हम लोग क्या कहेंगे कि यह जो बेक्टर होगा यह निश्चित रूप से इसकी दिशा A के दिशा में ही होगी यानि 4I प्लस 2J माइनस 3K 8I प्लस 4J माइनस 6K समान दिशा वाले अच्छा दोनों बिभिन वेक्टर हैं अलग वेक्टर हैं सेम नहीं हैं समान दिशा वाले दो बिभिन सदिशा दो बिभिन सदिशा तो अगर अगर हम लोग एक दारेक्ट वाब बोलें कि A और लेम्डा ए जहां लेम्डा धनात्मक अदिश है यानि कोई धनात्मक संख्या है तो कुछ भी वेलू आप लेम्डा की रखते चले जाए लेम्डा की वेलू 2 लिए यानि वेक्टर A और 2A वेक्टर ये भी जो समान दिशा वाले होगे वेक्टर A थ्री A वेक्टर ये भी समान दिशा वाले होगे यानि बेक्टर A और लेंड़ा इंटू बेक्टर A, जहां लेंडा धनात्मक अदिस है, लेंड़ा के सभी मानों के लिए, धनात्मक मानों के लिए लेंड़ा के सभी कौन से? समान होती है तो इस question का हम लोग पूरा जो है मूल समझ रहे हैं ऐसा नहीं कि कोई एक example जो पूछा है वही देखे बात अपना खतम कर लिया जाए यह हमारा मूल है कि अगर किसी भी vector में धनात्मक संख्या से गुड़ा करेंगे आप तो उस vector का magnitude ही change होता है दिशा वही रहती है तो आप कोई भी vector लेके उसमें किसी भी धनात्मक संख्या से गुड़ा करें तो एक ही दिशा वाले दो बिविन सदिस आपको मिल जाएंगे यह question number 3 हो गया question number 4 हम लोग देखते हैं x और y के मान ग्यान कीजिए ताकि सदिस ये और ये समान है ठीक है तो एक सदिस मारा a बराबर a1i जो theory विव जोड़ा है वो बता रहे है plus a2j plus a3k है और b बराबर b1i plus b2j plus b3k है या दि सदिस a बराबर सदिस b तो ये कब होता है जब a1 बराबर क्या हो b1 a2 बराबर b2 और a3 बराबर क्या हो b3 यानि दो सदिस अगर आपके बराबर होते हैं तक तभी बराबर होंगे जब इनका x जो है i का गुड़ांक j का गुड़ांक और k का गुड़ांक तीनों की तीनों क्या होने चाहिए बराबर होने चाहिए तो यह हमारा क्या है इसमें थियोरी यूज हो रहा है कि दो सदिस अगर A1 I plus A2 J plus A3 K और B equal to B1 I plus B2 J plus B3 K बराबर है यदे बराबर B तो A1 बराबर B1 A2 बराबर B2 और A3 बराबर B3 होगा अब हम question पर आते हैं लोग हमारा question क्या है कि X और Y के माम क्या कीजिए ताकि सदिस 2 I plus 3 J यानि हमारा दिया है कि 2 I plus 3 J बराबर क्या है X I plus Y J तो यह कभी होगा कब जब यहाँ पे I का गुडांक X है यहाँ पे क्या है 2 यहाँ पे J का गुडांक Y है यहाँ पे क्या है 3 यानि X बराबर 2 Y equal to 3 एक दों सिंपल था question चार नमबर होगे हम लोग का पाचवा question हम लोग करते हैं एक सदिस का प्रारंभिक बिंद 2 कामा 1 और अंतिम बिंद माइनस 5 कामा 7 है इस सदिस के अधिस योम सदिस घटक ज्याद के लिए तो यह हमारा कोई सदिस है प्रारंभिक बिंद हमारा है 2 कामा 1 और अंतिम बिंद है माइनस 5 कामा 7 इस सदिस के अधिस योम सदिस घटक ज्याद कीजिए तो अगर किसी भी बिंद क्या जो है निर्दे सांक पता हो तो उस बिंद की इस्थित सदिस हम लोग निकाल लेते हैं क्योंकि हम लोगों ने पढ़ा था कि आपका जो थिवरी योज़ो रहा कि x, y, z अच्छों में अगर यह कोई बिंद पी है इसके निर्दे सांक अगर x, y, z है तो जो op वेक्टर हमारा होता है op वेक्टर को हम लोग क्या लिखते हैं एक्स इन्टू आई कैप प्लस y इन्टू जे कैप प्लस z इन्टू कैप यानि यह किसी बिंद के निर्दे सांक यदि किसी बिंद पी के निर्दे सांक x, y, z हो तो मूल बिंदू, o के सापेच, p का इस्थित सदिस, op बरावर हमारा क्या होता है एक्स आई कैप प्लस y, j कैप प्लस z, k कैप यह हमारा क्या है ठिवली वाला पार्ट है कि अगर किसी बिंद का निर्दे सांक पता हो तो उसके हेल्प से हम लोग उस बिंदू का इस्थित सदिस निकाल सकते हैं ठीक है यद़ किसी बिंद P के निर्दे सांक ग्स, y, z हो तो मोल बिंदू के सापेश p का इस्थित सदिस, x, i, j, z, k यही़, पिंद बिंद P और Q के निर्दे सांक हमको पता है तो बिंद P और Q के निर्देसांग पता है, तो किसी कहीं पर origin के साफेश हों लोग, ये O P vector निकाल सकते हैं, और ये O Q vector निकाल सकते हैं, तो O P और O Q vector पता करने से हमारा क्या हो जाएगा? पी Q vector पता चल जाएगा, और जो कोई vector पता चल जाता है, तो हमारे सदिस घटक तुरंथी पता चल जाते हैं, क्योंकि I, J, K के जो grant होते हैं, वही हमारे क्या होते हैं, अधिस घटक होते हैं, और सदिस घटक हमारा जो होता है, ये सदिस घटक हो गए, X अचिके 19, XI, Y, H की 19 तो यहाँ पर एक लाइन हम लोग और लिख लें यहाँ पर एक लाइन हम लोग यह लिख लें कि ओपी का ओपी यानि कोई वेक्टर का ओपी का सदिस घटक क्रम्चा एक्स आई कैप वाई जे कैप जेड के कैप और अदिस घटक एक्स कामा वाई कामा जेड होता है यानि अगर कोई वेक्टर आपका पता हो तो एक्स इंटू आई के वाला पार्ट जो होता है वो और वाई इंटू जे के वाला एक रमसाई एक्स वाई जेड अच्छो के अनुदिस हमारा सदिस घटक होता है तो सबसे पहला पॉइंट क्या होगा कि बिन्दू P और Q के निर्देसांग पता है तो हम लोग कहीं मोल बिन्दू O के साफेच हम लोग O P यानि P का इस्ठिस सदिस O P और Q का इस्ठिस सदिस O Q निकाल सकते हैं तो सबते पहले हमारा O P हमारा हो जाएगा 2I प्लस 1 इंटू J प्लस K वाला कोडिनेट नहीं है तो 0 इंटू K तो यहां से हमारा O P हो गया 2I प्लस J बिन्दू Q का इस्ठिस सदिस O Q हमारा हो गया माइनस 5 इंटू I प्लस 7 इंटू J प्लस 0 इंटू K क्योंकि K वाला कोडिनेट जीरो है तो यह हो गया माइनस 5I प्लस 7J अब हमारा क्या हो गया O P और O Q पता चल गया तो इससे हमारा P Q वेक्टर निकल जाएगा तो क्योंकि सदिस का प्रारंभिक बिन्द और अंतिम बिन्द तो हमारा सदिस P Q का जो है सदिस से वादिस घटक निकालना है तो इस तिर्भूज हम लोग देखें, तिर्भूज O, P, Q में देखें, यह पहले वेक्टर के अंतिम बिंदु पे दूसरे वेक्टर का प्रारंभिक बिंदु है, यह दूसरा वेक्टर हमारा हो गया, पहले वेक्टर के अंतिम बिंदु पे दूसरे वेक्टर का प्रारंभिक बिंद तो इन दोनों वेक्टर का योग क्या होगा पहले वेक्टर के प्रारंबिक बिंद से दूसरे वेक्टर के अंतिम बिंद को मिलाने वाला वेक्टर यानि हम लोग लिखेंगे OP vector plus PQ vector equal to हमारा क्या होगा OQ vector तो PQ vector यहां से हमारा हो जाएगा OQ vector minus OP vector तो PQ vector हम लोग निकाल लेते हैं OQ हमारा क्या है minus 5I plus 7J OP हमारा क्या है 2I plus J तो यहां से हमारा जो PQ हो गया minus 5I plus 7J minus 2I minus J तो PQ vector हमारा हो गया minus 5I और minus 2I हो गया minus 7I और 7J minus J क्या हो गया plus 6J यानि अब PQ vector हमारा पता चल गया तो PQ vector पता चल गया तो PQ का सदिस घटर सदिस घटर minus 7I और 6J है सदिस घटर की का हमारा क्या हो गया क्योंकि कोई vector अगर आपका XI cap plus Y J cap plus Z K cap है तो उसका त्रमसा XYZ अच्छों के अनिश जो सदिस घटर होता है वो हमारा क्या होता है X अच्छ के अनिश XI हो गया ये घटर होता है Y अच्छ के अनिश Y J cap हो गया और Z अच्छ के अनिश जो घटर को होता है सदिस घटर Z into K cap होता है तो ये हमारा क्या हो जाता है ये सदिस घटर को गया और अभी हम लोगों को और क्या चाहिए अदिस घटर तो अदिस घटर में हम लोग क्या करते है I J के जो है हटाने के बाद जो बसता है यानि X Y Z हमारे क्या होते है अदिस घटर को होते है X Y Z अदिस घटर को X I cap Y J cap और Z K cap हमारे क्या होते है सदिस घटक तो दूसरा पॉइंट हो लोग भी लिख लेखते हैं PQ का अधिस घटक यह हमारा PQ का अधिस घटक हमारा क्या हो जाएगा माइनस 7 और 6 यहां पर लिख लेते हैं PQ का अधिस घटक माइनस 7 और 6 है तो हम लोग कोई question एक message तो करेंगे ही लेकिन उसमें जो पूरा theory involved हो रहा है उसको भी पूरा देख लेंगे तो O P कोई vector है तो इसका जो O P equal to XI plus YJ plus Z के तो सदिस घटक करमसा XI cap YJ cap Z cap के होंगे और अधिस घटक हमारा क्या होगा X Y Z होगा तो यह हमारा question number 5 complete होगा